अवकाश के बाद आज नीमच कृषि उपज मंडी जैसे ही खुली, देर रात से ही किसानों ने मंडी की ओर रुख कर लिया था। इसके चलते मंडी में पहले से ही उपज के ढेर लगे हुए थे। इस बीच सुबह होते ही वाहनों की लंबी लंबी कतारें मंडी गेट के बाहर लग गई, जिसके चलते किलेश्वर रोड, स्टेशन रोड दोनों ही गेट पर वाहनों के करीब दो किलोमीटर तक लंबी कतारें लग गई। इन कतारों की वजह से ट्रैफिक व्यवस्था पूरी तरह से बिगड़ गई और जाम के हालात बन गए, जिससे दुरुस्त करने के लिए ट्रैफिक पुलिस के पसीने छूट गए। उधर मंडी व्यापारियों का कहना है कि दिवाली के पर्व के मद्देनजर किसान अपनी उपज को नीमच कृषि उपज मंडी में बेचने आ रहे हैं। साथ ही साथ नीमच कृषि उपज मंडी में सभी उपज के किसानों को अन्य मंडियों की अपेक्षा अच्छे भाव मिलते हैं, जिसकी वजह से ज़िले के साथ साथ आसपास के ज़िले में भी किसान नीमच कृषि उपज मंडी की ओर रुख कर रहे हैं। आने वाले दिनों में भी इस तरह के हालात नज़र आए तो कोई हैरत की बात नहीं होगी। बहरहाल नीमच कृषि उपज मंडी में आए दिन बंपर आवक के कारण सड़कों पर जाम लग रहा है, जिसके चलते पुलिस प्रशासन को पहले से ही बेहतर इंतज़ाम कर लेने चाहिए, ताकि आगामी दिनों में इस तरह के हालात फिर से निर्मित ना हो।